भारत में 20 साल बाद कोई ऑटोमेकर कंपनी पहली बार IPO लॉन्च करने वाली है और वो भी SEBI के इतिहास में सबसे बड़ा IPO. इस कंपनी के नाम से आप वाकिफ जरूर होंगे, जिसका नाम है हुंडई, जो भारत में सबसे ज्यादा कार बेचने के मामले में दूसरे नंबर पर है।
नेशनल हॉस्पिटल यानी अत्याधुनिक स्वास्थ्य सेवाओं का भरोसा, लेजर तकनीक से पाइल्स, फिस्टुला और वेरिकोज वेंस का इलाज बिना चीरा और बिना टांका, सिर्फ एक दिन में छुट्टी। कैंसर सर्जरी और कीमोथेरेपी सेवाएं भी उपलब्ध हैं। आयुष्मान और ईएसआईसी कार्ड भी मान्य। नेशनल हॉस्पिटल, जहां आपको मिलता है बेहतर इलाज। पता है समान तिराहा, नया bus stand, Rewa.
Hyundai LIC के बाद सबसे बड़ा IPO लॉन्च करने वाली कंपनी बन गई है, जिसका IPO साइज पच्चीस हजार करोड़ रुपए है, जो LIC से चार हजार करोड़ रुपए ज्यादा है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि कंपनी इतने सारे पैसे जुटाने के लिए कोई नया शेयर्स इश्यू नहीं कर रही है, बल्कि अपने मौजूदा इन्वेस्टर्स और OFOs के जरिए शेयर बेच रही है। जैसा कि हमने आपको पहले बताया, Hyundai 20 सालों में पहली बार IPO लॉन्च करने वाली इंडियन ऑटोमेकर कंपनी है। 20 साल पहले 2003 में मारुति सुजुकी ने IPO लॉन्च किया था, तब उसके एक शेयर की कीमत एक सौ तिहत्तर रुपये थी, जो आज बारह हजार सात सौ चौहत्तर रुपये की हो गई है। वैसे इसका मतलब ये नहीं है कि इंडियन शेयर मार्केट में सिर्फ दो ही ऑटोमेकर्स लिस्टेड है। फिलहाल मारुति सुजुकी के अलावा महिंद्रा और टाटा मोटर्स भी काफ़ी वक्त से लिस्टेड कंपनियां हैं और हुंडई चौथी लिस्टेड कंपनी बनने वाली है। Hyundai Motor India Maruti Suzuki के बाद देश की सबसे बड़ी कार बनाने वाली कंपनी है, जो इंडियन ऑटो मार्केट में 15% का मार्केट शेयर होल्ड करती है। इस कंपनी का मार्केट कैप 3.911 ट्रिलियन रुपीस है, जो पूरी दुनिया में 435वीं मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी है। ये मारुति सुजुकी से सिर्फ थोड़ा ही पीछे है। Hyundai की इंडिया में सन 1996 में एंट्री हुई थी। असल में इसका ओरिजिन जापान है। मौजूदा वक्त में Hyundai अपने 13 कार मॉडल्स इंडिया में सेल करती है और कंपनी के पास तेरह सौ छाछठ सेल आउट्स और पंद्रह सौ उनचास सर्विस सेंटर हैं। देखा जाए तो इन्वेस्टर्स हर हाल में Hyundai का IPO लेना चाहेंगे, क्योंकि ऑटोमेकर्स के शेयर ने हमेशा तगड़ा प्रॉफिट दिया है। अब बात करें कि Hyundai IPO लॉन्च कब होगा, तो ऐसा कहा जा रहा है कि अगले महीने अक्टूबर के मिड में Hyundai अपना IPO लॉन्च करेगी, मगर अब तक कोई डेट फिक्स नहीं हुई है और ना ही लॉट साइज के बारे में डिटेल सामने आई है। सिर्फ इशू साइज के बारे में पता चला है, जो पच्चीस हजार करोड़ रुपए है और इंडिया का सबसे बड़ा IPO है। वैसे क्या आपने कभी किसी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में इन्वेस्ट किया है और अब तक कितना सबसे ज़्यादा प्रॉफिट गेन किया है? कमेंट में हमें ज़रूर बताएं और ऐसे ही कंटेंट्स के लिए Shabd Sanchi को फॉलो करते रहें। धन्यवाद।